सुप्रभात बच्चों, आज हम लोग अपने व्याकरण पुस्तक सुगम Hindi Vyaakaran का Paath 3 शब्द रचना वो पढ़ेंगे हम लोग, उसकी पुनरावृत्ति अर्थात रिवीजन करेंगे। अभी आप लोगों ने सबसे पहले पाठ एक में पढ़ा भाषा की उत्पत्ति कैसे हुई, भाषा किसे कहते हैं, भाषा के कितने रूप हैं। सेकंड चैप्टर में आपने पढ़ा वर्ण कैसे बनते हैं, वर्ण की रचना, व-, ये व्यंजन, स्वर, व्यंजन, ये सब पढ़ा। अभी सब आपके पास वर्ण भी हो गया, भाषा भी हो गया। अब वर्णों का जो सार्थक समूह है, मतलब जिसका कि मतलब कुछ मतलब होता है, सार्थक समूह मतलब उसका ओरिजिनल कुछ मतलब हो, उसे शब्द कहते हैं। तो आज हम लोग पढ़ेंगे Paath 3 शब्द रचना, ठीक है। तो वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। अब शब्दों को तीन आधार पर बांटा गया है, ठीक है। तो पहला है उत्पत्ति के आधार पर, प्रयोग के आधार पर और बनावट के आधार पर। प्रयो-, सबसे पहले हम लोग देखेंगे उत्पत्ति के आधार पर। तो उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के पांच, अ, भेद होते हैं, पांच, ठीक है। तो पहला क्या है? अ, तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी, चार हैं, एक दो तीन चार, इसके चार भेद हैं। उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के चार भेद होते हैं, ठीक है। तो अभी तत्सम शब्द क्या होते हैं? जो शब्द संस्कृत भाषा में, जो संस्कृत भाषा, भाषा के जो शब्द हैं वो हिंदी में ज्यों के त्यों रहते हैं, मतलब उसको हिंदी में भी यूज करते हैं सेम शब्दों को, और आपके संस्कृत में भी सेम वर्ड को यूज करते हैं, उसे कहते हैं तत्सम, ठीक है। जैसे दधि, दधि मतलब दही। अब दही का मतलब, दधि मतलब दही होता है, ये संस्कृत वर्ड है दधि, लेकिन इसका हिंदी में भी प्रयोग करते हैं तो दधि नाम से करते हैं, है ना। अभी क्षेत्र, क्षेत्र का जो है मतलब एरिया, क्षेत्र का मतलब एरिया। अब आप जो श्रे-, क्षेत्र है अपना, उसका जो संस्कृत में बोलेंगे तो क्षेत्र बोलेंगे, हिंदी में बोलेंगे तो क्षेत्र बोलेंगे। नेक्स्ट है सत्य। सत्य का भी यही है कि सत्य मतलब सत्य, सच, सच बोलना, सत, सत्य वचन, है ना। तो इसी तरह जो शब्द हिंदी में जैसे कि तैसे संस्कृत वाले शब्द हैं, लेकिन जैसे कि तैसे हिंदी में रहते हैं, वो है तत्सम शब्द। तत्सम के बाद तद्भव शब्द, तत्सम तद्भव, फिर देशज और विदेशी। अब तद्भव शब्द क्या है? तद्भव शब्द वे शब्द हैं जो संस्कृत के, जो संस्कृत के ऐसे शब्द हैं जिसको बदलकर हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं, ठीक है, जैसे आपने अभी दधि पढ़ा, दधि आपका कौन सा शब्द हुआ? तत्सम शब्द हुआ। और तत्सम को अगर आप बदल देंगे, दही बोलेंगे तो वो तद्भव हो जाएगा। मतलब जो संस्कृत के ऐसे शब्द हैं जिनको आप चेंज करके उसको हिंदी रूप ले आएँगे तो वो हो जाएगा तद्भव। ठीक है, जैसे अभी क्षेत्र पढ़ा था, क्षेत्र मतलब एरिया, खेत, क्षेत्र मतलब खेत होता है, गाँव, ग्राम मतलब गाँव, ग्राम होता है ना, ग्राम, ग्राम मतलब गाँव। ठीक है, अब आया आपका देशज शब्द। देशज शब्द कैसे होते हैं? जो अपने देश यानी भारत में, भारत में कई क्षेत्रों से लिए गए हैं। ठीक है, भारत के क्षेत्र, तो उसमें क्या होता है, जैसे होता है ये पगड़ी, खिचड़ी, ये अपने भारत में ही बोली जाती है। पगड़ी का मतलब बाहर, बाहर जो विदेशों में पगड़ी बोलेंगे तो उनको नहीं आइडिया है, उन्हें कैप कहेंगे तो समझ में आएगा। लेकिन अगर पगड़ी है, पगड़ी तो अपनी इंडिया में ही चलती है पगड़ी। और खिचड़ी, खिचड़ी आप लोग जो खाते हैं खिचड़ी, वो खिचड़ी वहाँ पे बोलेंगे तो मिक्स वेज राइस मंचूरियन क्या क्या बोलते हैं वहाँ, ऐसे अलग अलग देशों में अलग अलग होता है। फिर आया अभी अपना विदेशी शब्द। विदेशी शब्द क्या है? जो दूसरे देशों की भाषाओं से हिंदी में आए हैं। मतलब अपने देश की भाषा तो क्या है, पगड़ी, खिचड़ी, ये सब। अब विदेशी शब्द ऐसे हैं जो दूसरे देशों की भाषाओं से हिंदी में आए हैं। स्कूल, स्कूल जो है वो इंग्लिश वर्ड है। अलमारी, स्कूल, ये इंग्लिश वर्ड है, ये मतलब विदेशी शब्द है। ये इसको हिंदी में हम लोग स्कूल हिंदी में भी बोलते हैं, नहीं तो विद्यालय बोलते हैं हम लोग। मेन शुद्ध हिंदी वर्ड है स्कूल का विद्यालय, विद्या का आलय, विद्या का घर, है ना, विद्यालय। लेकिन हम लोग इंग्लिश वाले वर्ड यूज करते हैं इजी वे में स्कूल। स्कूल बोलने से तो मतलब ये विदेशी शब्द हो गया। अलमारी, जो अपनी ये कबर्ड होती है अलमारी, अलमारी भी एक तरह से अलमीरा बोलते हैं उसको इंग्लिश में, इंग्लिश से हिंदी में आ गई अलमारी बोल दिया, है ना। और हिंदी में तो इसको अलमारी ही यूज करते हैं। अभी आपने जैसे उत्पत्ति के आधार पर हो गया, अपने चार होते हैं, कौन कौन से? तत्सम, तद्भव, देशी और विदेशी, चार होते हैं, चार शब्द होते हैं उत्पत्ति के आधार पर। अब आया प्रयोग के आधार पर। प्रयोग के आधार पर केवल दो ही होते हैं, विकारी शब्द और अविकारी शब्द। ठीक है, अब विकारी शब्द ऐसे शब्द होते हैं जिसमें लिंग, वचन, क्रिया, काल, संज्ञा सब में परिवर्तन होता है। मतलब कभी संज्ञा जैसे एक से दो है संज्ञा, कोई आदमी या बच्चा एक से दो है, लिंग उसकी बदल गई, लड़का है लड़की है, वचन में मतलब एक है, बहुत सारे हैं, इन सब में परिवर्तन आता ही आता है। ऐसे सर्वनाम होता है, ऐसी क्रिया होती है, तो इन सब में जो ये आता है परिवर्तन, तो इसको कहते हैं विकारी शब्द। अविकारी शब्द ऐसे होते हैं जिसमें परिवर्तन कभी नहीं आता है, किसी समय नहीं आता। वो कौन से शब्द हैं? वो शब्द हैं समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक शब्द।
समझ में आया? प्रयोग के आधार पर शब्द के दो भेद हैं, विकारी और अविकारी। विकारी शब्द में परिवर्तन आता है, जैसे संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, लिंग, ये सब। और अविकारी में कभी परिवर्तन नहीं आता है, वो शब्द है समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक। ठीक है? तीसरा था क्या अपना? बनावट के आधार पर। बनावट के आधार पर थोड़ा आप ध्यान दीजिएगा, ये आपके लिए थोड़ा टफ पड़ सकता है। बनावट के आधार पर ये रूढ़ शब्द होते हैं। रूढ़ शब्द हैं। रूढ़ शब्द में क्या होता है? ऐसे शब्द जिनके टुकड़े नहीं किए जा सकते। रूढ़ शब्द, रूढ़ के टुकड़े आपको ये याद रखना है, रूढ़ शब्द ऐसे शब्द जिनके टुकड़े नहीं किए जा सकते। कैसे नहीं किए जा सकते? जैसे गिलास, है ना? अगर आप इसको गिलास को आप टुकड़े करेंगे, मतलब संधि उसका विच्छेद करेंगे तो क्या होगा? गिलास। कोई सार्थक शब्द संधि विच्छेद में भी वही होता है, जब तक कि दोनों शब्द सार्थक नहीं होते हैं तो संधि विच्छेद गलत हो जाती है। सार्थक होना चाहिए। तो इसके टुकड़े तो नहीं हो रहे हैं, है ना? ऐसे चीता, चीता में भी टुकड़े नहीं होंगे। और भी बहुत सारे शब्द हैं, जैसे वो है आपकी मिट्टी, है ना? और भी शब्द है आप लोग के किसी किसी के नाम, रवि है जैसे नाम किसी का, या शीला नाम है। तो इस तरह के जो शब्द हैं इससे आपका कोई भी टुकड़े नहीं होते हैं, तो मतलब होता है रूढ़ शब्द। अच्छा, अब होता है यौगिक शब्द। इसी बनावट के आधार पर सेकंड वाला है यौगिक शब्द। दो सार्थक शब्दों के योग से बनने वाले शब्द। इसमें जो दो शब्द होते हैं, दो शब्दों के योग से बनता है और दोनों शब्दों के अर्थ होते हैं अलग-अलग, ठीक है, सार्थक शब्द। तो मतलब दोनों शब्दों के जो अर्थ होते हैं वो भी सिस्टमेटिक होते हैं। ये नहीं कि कोई भी अर्थ ले लो उसका, नहीं, जो जिसका अर्थ है वही रहेगा। जैसे देखिए पुस्तकालय, पुस्तकालय, अभी इसको अगर हम संधि विच्छेद करेंगे तो होगा पुस्तक फिर आलय, है ना। पुस्तक मतलब किताब, सार्थक शब्द है किताब, मतलब अर्थ है किताब का। आलय मतलब घर, इसका भी अर्थ है। आया समझ में? मतलब योग दो सार्थक शब्दों के योग से बना है। ये जो पुस्तकालय है ये दो सार्थक शब्दों के योग से बना है, पुस्तक और आलय। समझ गए? स्नान घर, स्नान घर में भी वही है, जैसे स्नान मतलब जहाँ आप जो नहाते हैं, है ना, और फिर उसके बाद नहाना, और घर मतलब स्नान घर, घर मतलब गृह, आपका घर मतलब बाथरूम जो इसको अपने घरों में होते हैं, टॉयलेट, वो, ठीक है। तो स्नान घर। नेक्स्ट आता है यौगिक रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द। नेक्स्ट आता है योग रूढ़, योग रूढ़ शब्द। पहला है आपका रूढ़ शब्द, इसको देखिए, पहला है यो रूढ़ शब्द, फिर दूसरा है रूढ़ शब्द। हम आप इसको हम ये करके दिखा देते हैं।
ताकि आपको याद रहे कि ये है ये है, ठीक है। पहला है रूढ़ शब्द, दूसरा है यौगिक शब्द, तीसरा है आपका योग रूढ़ शब्द। योग रूढ़ शब्द ऐसे शब्द हैं जो दो शब्दों के योग से बनकर किसी विशेष अर्थ को प्रकट करते हैं। देखिए थोड़ा थोड़ा सा चेंज है, इसलिए थोड़ी सी मतलब बात ध्यान रखिएगा। जो यौगिक शब्द हैं वो तो दो सार्थक शब्दों के मेल से बन गए, मतलब इधर भी अर्थ हो जाए उधर भी अर्थ हो जाए, सार्थक शब्द हो गए। अब योग रूढ़ ऐसे शब्द हैं जो दो शब्दों का योग तो हो लेकिन फिर तीसरा कुछ अर्थ प्रकट हो, दो शब्दों का अर्थ भी हो और उससे कुछ तीसरा शब्द उभर कर आए। कैसे? जैसे लंबोदर, लंबा मतलब लंबा, लंबाई, उदर मतलब वो सूंड जो होती है ऐसा उदर, और लंबे उदर वाला अलग सा शब्द बना, लंबे उदर वाला अर्थात गणेश जी, है ना। तो ये मतलब लंबा और उदर, लंबोदर ये है। ये अगर ये दो होता तो आपका जो है यौगिक शब्द बन जाता, क्योंकि इसका भी मतलब है इसका भी मतलब है। अब इन दोनों को भी जोड़कर एक तीसरा मतलब बन रहा है, लंबे उदर वाला। लंबे उदर वाला कौन है? मतलब गणेश जी। इसी तरह दशानंद, दश आनंद, दश आनंद मतलब दस सर, दस मतलब दस, टेन, आनंद मतलब उसके सिर, दस सिर वाला। ये दोनों दस आनंद करेंगे तो यौगिक हो गया, दस सिर वाला तीसरा अर्थ आ गया इसका दस सिर वाला अर्थात रावण। ठीक है, तो ये इसका मतलब ये था कि देखिए आपने ये पढ़ा योग रूढ़ और ये यौगिक शब्द और रूढ़ शब्द, ये तीन ऐसे वो है बनावट के आधार पे हैं ऐसे जो कि आपको लगे कि इसमें थोड़ा थोड़ा सा फर्क होता है, थोड़े थोड़े फर्क से ही ये चेंज हो जाते हैं। ठीक है, तो शब्द विचार में आप लोगों ने आज इसको पढ़ा, हमको लगता है आपको समझ में आया होगा। ठीक है, प्रयोग के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर और बनावट के आधार पर। प्रयोग के आधार पर कितने सारे होते हैं? चार होते हैं, तद्भव तद उत्पत्ति के आधार पर, तद्भव तत्सम, देशी विदेशी, है ना, ये होते हैं। तो इस प्रकार हमारे ये होते हैं वर्णों के सार्थक समूह जो है वो शब्द। ठीक है, आशा करते हैं आप लोग अच्छे से समझ में आ गया हो। Thank you.